हेलो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे एक और यूट्यूब वीडियो में। अब ये वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी थोड़ी सी अपने दिल की एक बात के मतलब बचपन से जो है वो मूवीज़ देखते चले आ रहे हैं, मूवीज़ लवर रहे हैं, लेकिन बहुत कम ऐसा दौर आता है कि किसी मूवी को देख के आपके आंसू निकल आए। और मैं जितना अपने आप को मानता हूँ, मैं जितना स्ट्रांग हूँ अंदर से, मैं रोता बहुत कम हूँ, लेकिन एक मूवी थी जिसने मुझे पहली बार रुलाया था और उस मूवी में जो अदाकारी की थी रणदीप हुड्डा ने और साथ ही साथ ऐश्वर्या राय ने, सरबजीत की मैं बात कर रहा हूँ, सरबजीत सिंह की रियल वो कहानी थी, जिसने भी नहीं देखी है वो जाके एक बार देख सकते हैं। हम लोग अमूमन बात करते हैं कि मतलब बहुत सारे लोगों के मुंह से आपने सुना होगा कि एक भाई अपनी बहन की रक्षा के लिए कुछ भी कर सकता है। ये बहुत कम सुनने को मिलता है कि एक बहन भी अपने भाई की रक्षा के लिए क्या कुछ नहीं कर सकती। वैसी ही एक मिसाल पेश की थी दलबीर कौर, यानी कि सरबजीत सिंह की जो बहन थी, अपनी पूरी लाइफ उन्होंने अपने भाई को इंसाफ दिलाने के लिए, उनको रिहा कराने के लिए पूरी लाइफ उन्होंने लगा दी, अपने बारे में कुछ भी नहीं सोचा। एक ऐसी बेहतरीन मिसाल हमारे सामने पेश की, आज भी उन्हें जो है वो मानते हैं। और कहीं ना कहीं जब मैंने सरबजीत पहली बार देखी थी मूवी या उनके बारे में पढ़ा था, तो मुझे कहीं ना कहीं वो सरबजीत की कहानी कम, उनके बहन की संघर्ष की कहानी ज़्यादा लगी थी, जो मेरे अंदर से फीलिंग आई थी। अब आप लोग बोलेंगे कि मैं ऐसी बातें क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि वही दलबीर कौर आज हमारे बीच में नहीं रही। अभी कुछ दोपहर में ही खबर आई कि उनका देहांत हो गया और वो इस दुनिया को छोड़ के चली गई और अपने भाई सरबजीत के पास, जिनके लिए उन्होंने मेरे ख्याल से पूरा जीवन ही समर्पित कर दिया अपने भाई को न्याय दिलाने के लिए, भाई को आप बोल सकते हैं रिहा कराने के लिए, लेकिन भगवान ने उनकी एक ना सुनी, कहीं पर भी उन्हें जो है वो सफलता हासिल नहीं हुई और आज जो है वो अपने भाई के पास वो जा चुकी हैं। तो बहुत ज़्यादा दुख हुआ। मैं कभी कभी ऐसी बातें करता हूँ क्योंकि कुछ ही एक लोग हैं, कुछ ही एक ऐसी कहानी है जो मेरे दिल को टच करती हैं। तो और सरबजीत मैंने मतलब कैसे देखी थी, क्या उससे मेरी मतलब मेमोरीज वगैरह जुड़ी हैं, आप वो मूवी देखेंगे तो आपको भी सेम फीलिंग आएगी। तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना ये वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी एक बात की जाए। बाकी आप लोग बताएं, आप लोगों ने सरबजीत देखी कि नहीं देखी, और एक भावपूर्ण श्रद्धांजलि जो है वो दलबीर कौर जी को। भगवान ऐसी बहनें सबको दें, मेरा तो ये मानना है, और देता ही है। बहनें कभी मतलब कम नहीं करती हैं, बहनें भी अपना हंड्रेड परसेंट देती हैं। तो बस यही थी एक छोटी सी बात। अब बात करते हैं आज की वीडियो की, जो मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था कि चारों तरफ जो हल्ला गुल्ला मचा हुआ है, Brahmastra, Shamshera, Om the battle within और भी न जाने कितनी सारी मूवीज़ के लिए, लेकिन एक मूवी ऐसी आ रही है उनतीस जुलाई को, जिसको देखिए देखने का मेन रीजन मैं आपको बताता हूँ क्या है। अब इसमें चार लोग हैं। अब इस मूवी की जो है वो स्टार कास्ट जो है उसमें किसी को भी इंटरेस्ट नहीं है। मैं ऑनेस्टली बताऊं, आज के टाइम के सबसे फ्लॉप हीरो और आंटी लवर यानी कि Arjun kapoor, द Arjun kapoor इस मूवी में आपको देखने को मिलेंगे। उनके साथ Tara sutaria मिलेंगी, जिनको मैं मतलब रहती हैं फिल्म में, लेकिन किस लिए रहती हैं किसी को आज तक समझ में नहीं आया। और उसके अलावा John abraham, और John abraham आज तक आजकल जिस तरह के स्टेटमेंट दे रहे हैं, मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि मतलब जो उनकी फिल्में जा रही हैं, जिस तरह का परफॉर्म कर रही हैं, उनके दिमाग पर बहुत ज़्यादा असर छोड़ दिया है उन फिल्मों ने, और वो दिमाग की एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, सिर्फ बॉडी की एक्सरसाइज वो कर रहे हैं, ऐसा मुझे प्रतीत होता है। बाकी एक रीज़न आप मान सकते हैं Disha patani हो, क्या रीज़न हो सकता है हम जैसे लौंडों के लिए, वो आप लोग खुद जानते हैं। उसके अलावा जो दो मेन रीज़न मैं समझता हूँ, एक तो Mohit surin, Mohit surin को कौन नहीं जानता, जन्नत, आशिकी टू, आवारापन, हमारा बचपन गुजरा है इनकी मूवी देख के, कभी कभार ही आता है। और ये बंदा सबसे अच्छी क्वालिटी लगती है, किसी भी तरह का एक्टर हो ये उससे काम निकलवाना जानता है। अब अगर इसमें Arjun kapoor, अब सब लोग बोल रहे हैं कि ये मूवी ऑलरेडी फ्लॉप है, ek villain returns की मैं बात कर रहा हूँ। एक विलन जब आई थी 2015 में, वो दूसरा रीजन तो वही है उसके गाने, क्या गाने थे यार ek villain returns में, मतलब आप लोग देखें, गलियां गलियां तेरी गलियां, हमदर्द, और भी बहुत सारे, मतलब आप अगर प्लेलिस्ट एक निकालें ना एक विलन की, तो आप सुनने बैठ जाएं तो आप उस टाइम में पहुंच जाएंगे। फेसबुक हुआ करता था, फेसबुक पे वो स्टेटस डला करते थे, जो उसके अंतरे थे ना गानों के, जो अंतरे हुआ करते थे उनके लोग स्टेटस लगाया करते थे, मतलब इस तरह के वो गाने थे, आज भी दिमाग में छपे हुए हैं अगर आप सुनने बैठ जाएं तो। दो रीजन है ek villain returns को देखने के, एक तो इसका म्यूजिक के, ek villain returns में कैसा म्यूजिक होगा, और दूसरा Mohit surin, जिन्होंने इतनी धमाकेदार मूवी दी है, हाल ही में कलंक उन्होंने दी है, कलंक टू पे भी काम चल रहा है, आशिकी टू सबसे बड़ी हिट, कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया आदित्य रॉय कपूर और श्रद्धा कपूर को, उससे पहले जन्नत, जन्नत टू, आवारापन, कितनी सारी मूवी हैं, तो उनका एक देखना बनता भी है। तो कहीं ना कहीं ek villain returns का भी हल्ला गुल्ला होना चाहिए, जिस तरह का हो नहीं रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? लेकिन क्योंकि इन्होंने अभी स्टार्ट किया है। अब उनतीस जुलाई को मूवी आनी है, तो अगले हफ्ते के अंदर अंदर आपको इसका ट्रेलर या टीजर कुछ ना कुछ देखने को मिल जाएगा, क्योंकि प्रमोशन जो है वो कहीं ना कहीं स्टार्ट हो चुका है। कल जैसा कि मैंने देखा, मैं ऐसे ही स्क्रॉल कर रहा था तो John abraham का सोशल मीडिया हैंडल देखा, उन्होंने फोटो पोस्ट की थी, जो आपने देखा होगा एक विलन में जो वो स्माइली लिए रहते थे रितेश देशमुख, वही स्माइली लिए कुछ लोग जो है वो जयपुर, भोपाल, इंदौर, दिल्ली, हर जगह वो दिख रहे हैं। तो यहाँ से एक चीज़ कंफर्म हो जाती है कि कुछ ना कुछ ek villain returns के खाते से निकल के आने वाला है। अब सबसे बड़ा इशू यही है। अब देखिए स्टार कास्ट ऐसी है कि किसी को भी उम्मीद नहीं है कि कैसा काम होगा कैसा नहीं होगा। हालांकि उम्मीदें जो है वो Mohit surin से हैं कि वो कैसा काम निकलवाते हैं। उसके अलावा इसका म्यूजिक, क्योंकि एक विलन जो पहले वाली थी सिद्धार्थ मल्होत्रा वाली, उसकी जो जान थी वो उसका म्यूजिक था।
इसका भी म्यूजिक उसी लेवल का, उसको मैं भले ही मैच ना कर पाए, थोड़ा नीचे हो, लेकिन म्यूजिक उस लेवल का होना चाहिए, तभी पब्लिक जो है वो इस मूवी को एक्सेप्ट कर पाएगी। तो कहीं मेरे ख्याल से इसकी बात नहीं हो रही थी और कल मैंने देखा सडनली, और मैं मेरे वो जो गाने हैं एक विलन के सबसे ज़्यादा फेवरेट है, मतलब कभी भी सुनने बैठ जाओ तो मन लग जाता है। तो वही एक गानों की वजह से, दूसरा Mohit surin की वजह से, थोड़ा बहुत जो है वो Disha patani की वजह से इंतजार है इस मूवी का। तो देखते हैं क्या डेवलपमेंट्स होती है, सारी चीज़ें आपको यहीं पर बताएंगे, इसी चैनल पर बताएंगे। तो उन सबको जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा कर रखें और ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रहें। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द एक और नई वीडियो में और कोई नहीं ताज़ा अपडेट लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।